So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज यहाँ पर बात करेंगे nifty bank nifty की, और यहाँ पर कल के दिन क्या इसमें लेवल्स हो सकते हैं, क्या हमारे लेवल्स होने चाहिए वो हम देखेंगे। तो गाइस पहले हम बता देते हैं कि आज का हमारा ट्रेड क्या था। तो हमने मॉर्निंग में nifty में ट्रेड लिया था, यहाँ पर सिंपल सा एनालिसिस था हमारा। कल के दिन अगर आप देखोगे तो एक असेंडल टाइप ट्रायंगल यहाँ पर क्रिएट हुआ था और उसके यहाँ पर हमने ट्रेड लिया था और उसके बाद हमें अच्छा पॉइंट देखने को मिला। और उसके बाद अगर देखें तो आज nifty काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन खुला। गैप डाउन खुलने के बाद काफ़ी आप हद तक देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे और हमारा प्लान यही था कि यहाँ पर एक प्रॉपर सस्टेन कर जाए फिर हम ट्रेड लेंगे। तो यहाँ पर तो ये सस्टेन नहीं कर पाया, बट वही अगर देखें तो यहाँ पर ए वाला एक लेवल था, इंपॉर्टेंट लेवल था, जहाँ पर ये एक रे, यहाँ पर आप देख सकते हो यहीं से ब्रेकआउट के बाद हमने ट्रेड लिया था, तो यहीं पर ये सस्टेन करने आया, तो यहाँ पर हमने ट्रेड लिया। और वही आप देखो 10 बजे के अराउंड स्टॉप लॉस हमारा सिर्फ 6 पॉइंट का था और 10 बजे के अराउंड यहाँ पर आरबीआई की पॉलिसी थी, यानी आरबीआई की मीटिंग थी, और तभी यहाँ पर आप देख सकते हो 10 बजे के अराउंड की एक कैंडल है, कितनी बड़ी यहाँ पर कैंडल बनी, एक ही बारी में यहाँ पर तगड़ा प्रॉफिट हमने कमा लिया। फिर उसके बाद थोड़ा साइडवेज हुआ और कल का, कल का जो लेवल था, कल मैंने एक चीज़ आपको बताई थी डे वन टाइम फ्रेम पर कि डे वन टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो तो एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन यहाँ पर क्रिएट हो रही है, एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन यहाँ पर क्रिएट हो रही है, तो यहाँ तक पूरी तरीके से जाने की कोशिश इसकी रहेगी और बिल्कुल वही हमें देखने को मिला। आज आप देखोगे तो उसी पर्टिकुलर रेंज पे इसने एक रिजेक्शन लिया और उसके ऊपर ये नहीं जा पाया। आप देख सकते हो यहाँ पर भी रिजेक्शन था, यहाँ पर भी रिजेक्शन था, और यहाँ का अगर बात करूँ, यहाँ की मैं बात करूँ तो वही से ही नीचे करा रहा था। तो ये सिंपल सा टारगेट हमारे पास था और हमने ये फाइनल कर लिया था कि उस लेवल तक जाता है तो हम बिल्कुल यहाँ पर, अ, पोजीशन हमारी एग्जिट कर जाएंगे। और उसके बाद बिल्कुल यहाँ पर साइडवेज रहा और साइडवेज रहा, काफ़ी लोगों के स्टॉप लॉस यहाँ पर हीट हुए, कोई भी ट्रेड हमें मिला नहीं। फिर हमने bank nifty में ट्राई किया था, कोई भी ट्रेड हमें मिला नहीं। और वही अगर देखिए तो कल के लिए क्या है, तो गाइस कल के लिए एक ही है, कल एक डिसाइडिंग डे यहाँ पर हो सकता है, कल एक डिसाइडिंग डे यहाँ पर हो सकता है। अगर गैप अप खुला तो आपको वेट करना है इस पर्टिकुलर लेवल पे सस्टेन करने का। ये जो ट्रेड लाइन है डे वन टाइम फ्रेम पर जो मैंने बताई, nifty की मैं बात कर रहा हूँ, तो इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे सस्टेन करने का वेट करना, तो यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। नीचे से तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपको नजर आ ही जाएगा। यहाँ पर अगर देखिए ऑलरेडी दो बार सपोर्ट ले चुका है, तो थर्ड टाइम भी यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है, तो वेट कर सकते हो। तो यहाँ पर इस ट्रेड लाइन को थोड़ा हम और बढ़ा देते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर हमने ट्रेड लाइन को थोड़ा और बढ़ा दिया है। तो यहाँ पे हो सकता है कि ये नीचे सस्टेन कर रहा है तो यहाँ पर से सस्टेन करके ऊपर की ओर जा सकता है। तो थोड़ा वेट करना होगा nifty में भी। अब बात कर ले bank nifty की, तो bank nifty में भी वही यहाँ पर आप देख सकते हो, कल जिस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर गया था, आज वही से सपोर्ट लेके ऊपर गया। बट ये काफ़ी ज़्यादा स्लो मोमेंटम मॉर्निंग में रहे। और वही अगर देखें उसके बाद और एक अच्छा मोमेंटम आया, बट ये जो ट्रेड लाइन है, कल जो लेवल हमने डिस्कस किए थे, कल जो टारगेट्स हमने डिस्कस किए थे, उन टारगेट्स के अराउंड के लेवल से ही यहाँ पर ये डाउन आना स्टार्ट हो गया। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर मैं वो लेवल आपको बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो गैस एक इंपॉर्टेंट लेवल्स है। तो यहाँ से bank nifty में एक फॉल देखने को मिला था, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन मोमेंटम था, यहाँ पर भी कंसोलिडेट किया था और यही से एक बड़ा फॉल आया था, और वही आप देख सकते हो यहाँ से भी उसी रेंज से एक फॉल आया। तो कल के लिए क्या स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए? तो गाइस कल के लिए अगर देखें तो यहाँ पर एक पैटर्न क्रिएट हो रहा है, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न आप इसे कह सकते हो। और नीचे से सपोर्ट इसने लिए और ऊपर से बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे रिजेक्शन यहाँ पर फेस कर रहा है। तो कल के लिए अगर ब्रेकआउट मिला तो बिल्कुल एक अच्छी रैली आ सकती है। और डाउन साइड की ओर अगर देखें आप तभी इसमें नेगेटिव रहना जब ये चालीस हज़ार नौ सौ साठ के अराउंड सस्टेन करे, क्योंकि यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम आया था आज। और यहाँ पर अगर देखें नीचे का टारगेट हो सकता है चालीस हज़ार सैंतीस का, बट ये लेवल भी अगर ब्रेक हुआ, चालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस का लेवल भी अगर नीचे ब्रेक हुआ तो काफ़ी बड़ा फॉल आएगा। और ऊपर के लेवल आपको ये लेवल ध्यान रखना है इकतालीस हज़ार एक सौ अड़तीस। ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस लेवल से काफ़ी बड़े फॉल्स आज आए हैं। तो ये लेवल के ऊपर अगर सस्टेन कर गया तो अपसाइड का मोमेंटम आएगा, और अपसाइड का अगर मोमेंटम आता है तो काफ़ी बड़े लेवल्स यहाँ पर अचीव होने वाले हैं। डे वन टाइम फ्रेम पर अगर हम लेवल्स की बात कर ले, जो टारगेट्स की बात कर ले, तो इकतालीस हज़ार पाँच सौ साठ का टारगेट होगा और नेक्स्ट टारगेट होगा इकतालीस हज़ार छः सौ छियालीस के अराउंड का। क्योंकि आप डे वन टाइम फ्रेम पर मैं भी बताऊँ तो डे वन टाइम फ्रेम पर भी वही पैटर्न है, वही ब्रेकआउट का हम वेट कर रहे हैं कि ब्रेकआउट हमें जल्द से जल्द मिले और हम इसमें पॉजिटिव रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक काफ़ी बड़ी रैली यहाँ पर एक ब्रेकआउट के साथ आएगी, बट आज इसने ऊपर की ओर यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं दिया। तो कल एक डिसाइडिंग कैंडल हो सकती है कि जो नेक्स्ट वीक है वो क्या होगा। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें कल ही डिसाइड होगा कि नेक्स्ट वीक अप साइड की ओर जाएगा या डाउन साइड की ओर, तो थोड़ा वेट आपको करना पड़ सकता है। तो एच डी एफ सी में भी बिल्कुल आप देख सकते हो, एक चीज़ मैंने कही थी कि यहाँ पर सस्टेन करके ऊपर जाएगा, सस्टेन करके ऊपर गया, बट उसके बाद साइडवेज, फिर यहाँ पर अगर देखें लास्ट मोमेंटम में ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आना स्टार्ट हो गया। कैसेंडल टाइप ट्रायंगल यहाँ पर बना था और यहाँ पर तो हमारे सिंपल से टारगेट है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर बताऊँ तो यहाँ पर शानदार ब्रेकआउट के बाद एक अच्छी रैली आई थी, यहाँ पर भी एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के बाद एक अच्छा मोमेंटम आया था। तो यहाँ पर सोलह सतहत्तर के अराउंड का हमारा टारगेट है, उसके बाद है सोलह पचानवे का। तो टारगेट के पीछे का लॉजिक है सिंपल सा है। यहाँ पर अगर देखें डे वन टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर बिल्कुल रिजेक्शंस थे इन लेवल से, तो यहाँ पर फर्स्ट टारगेट है और सेकंड टारगेट है, या तो यही से फॉल आ जाएगा या फिर सोलह सौ पचानवे के लेवल से यहाँ पर फॉल आ सकता है। तो वेट करेंगे, देखना होगा गाइस कल क्या होता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना है। और गाइस thank you.